नमस्कार, एग्जाम HAPPY BY JHARKHAND channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी sahaykadhyapकों के aaklanpariksha की तैयारी को लेकर के। तो दोस्तों हम बताते चले, यदि आप jharkhand में sahaykadhyapk aaklanpariksha की तैयारी में 101% सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको हम बता दें यहाँ पर तैयारी जो है आपको पाठ्यक्रम पर आधारित सारे प्रश्नों को करना होगा। अब हम आपको बता देते हैं, आपको जाना है दिल्ली और आपने पकड़ लिया है बनारस का ट्रेन, तो आप पीछे ही रह जाओगे, ठीक है, आगे नहीं जा पाओगे। तो उसी तरह से आप लोग क्या कर रहे हैं कि पाठ्यक्रम पर आधारित एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक के प्रश्नों को तो पढ़ ही नहीं रहे हैं और सिर्फ यहाँ पर बाजारू चीज़ें लेकर के पढ़ रहे हैं और सिर्फ दूसरे चैनल से जा करके एसएससी और जेएसएससी के क्वेश्चंस को आप देख रहे हैं। यहाँ से कुछ नहीं होने वाला है, आप जहाँ के तहाँ ही रह जाएंगे। आपको करना क्या है, तो आप अगर नहीं भी जुड़ते हैं किसी से तो आप सिर्फ टेक्स्ट बुक को पढ़िए। देखिए जैक ने स्पष्ट कह दिया है कि पाठ्यक्रम पर सारे आधारित प्रश्नों को ही पूछा जाएगा। अब इसके बाद भी बहुत से लोगों का कहना है कि पाठ्यक्रम का सिलेबस दिया है क्या, तो पाठ्यक्रम का सिलेबस है, जैक की किताब बनी हुई है, जैक ने ही किताब को दिया है। तो आपको पाठ्यक्रम देखना है तो आप सही ट्रेन को पकड़ें, सही जगह पर जाएं और सही रणनीति में सही समय पर तैयारी करें, नहीं तो सब कुछ धरा के धरा रह जाएगा। तो आपको हम बता देते हैं, यहाँ पर इस चैनल पर यदि आप जुड़ते हैं तो आपको सब कुछ मिल रहा है, वही जो जैक मॉडल पर आधारित है। तो आपको सिर्फ और सिर्फ 501 रुपये में जुड़ करके आप यहाँ पर सारे पाठ्यक्रम पर आधारित प्रश्नों को देख सकते हैं और जैक मॉडल पर आधारित प्रश्नों को देख सकते हैं, जो कि कहीं भी किसी भी और किसी भी चैनल पर यह उपस्थित नहीं है। अब आपकी बारी है कि आप क्या डिसाइड करते हैं। अगर डिसाइड करते हैं तो अभी हमारे मोबाइल नंबर पर संपर्क कीजिए और यहाँ पर जुड़ जाइए, जिससे कि आपको किसी भी प्रकार का धोखा ना हो और आप यहाँ पर aaklanpariksha में पास करके एक दिन अस्थायी शिक्षक बन सकें। तो
आप लोगों के लिए एक और नोट्स लेकर के आपके बीच उपस्थित हो चुके हैं। तो इसमें आप देखेंगे क्लास एट का एक्सरसाइज नौ विज्ञान का है, जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यदि आप aaklanpariksha में 101% सफलता की प्राप्ति चाहते हैं तो आपको यहाँ पर जैक ने स्पष्ट घोषणा कर दी है कि आपको पाठ्यक्रम पर आधारित ही अब एग्जाम होंगे। तो आप पाठ्यक्रम पर आधारित सारे नोट्स पीडीएफ और यहाँ पर अभी तक रिवीजन क्लास भी अब आपका शुरू हो रहा है, तो आप सभी यहाँ पर जुड़ करके जरूर तैयारी करना शुरू कर देंगे। नहीं तो यहाँ के बाद आपको कहीं भी बहुत बड़ी समस्या हो सकती है, क्योंकि आप किताब ही पढ़ेंगे, टेक्स्ट बुक का ही सबसे अच्छा यहाँ पर जैक के तरफ से कहा गया है। तो आप जैक के आधार पर जो सिलेबस बनाए गए हैं वो टेक्स्ट बुक है, आप टेक्स्ट बुक के सारे नोट्स पीडीएफ को देख लीजिए और वो अवेलेबल यहीं पर आपको है, ठीक है। तो आप हाथ से लिखा हुआ नोट्स यहाँ से परचेज कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या है, वे वस्तुएं जो स्वयं प्रकाश उत्सर्जित करती है कहलाती है, क्या कहलाती है? प्रदीप्त वस्तुएं, अप्रदीप्त वस्तुएं, अदीप्त वस्तुएं या कोई नहीं, ठीक है। तो वे वस्तुएं जो स्वयं प्रकाश उत्सर्जित करती है, मतलब उसके लिए प्रकाश उत्सर्जित करने के लिए और किसी का सहारा नहीं लेना पड़ता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, ठीक है। तो उसको हम लोग देखते हैं यहाँ पर कहते हैं प्रदीप्त वस्तुएं। क्या कहते हैं? प्रदीप्त वस्तुएं वैसी होती है जो स्वयं प्रकाश उत्सर्जित करती है, उसको दूसरे की जरूरी नहीं पड़ती है। अब देखिए इसमें प्रदीप्त वस्तुएं कौन है? इसमें प्रदीप्त वस्तु कौन है? सूर्य है, तो सूर्य स्वयं प्रकाश उत्सर्जित करती है, तारे भी है। आग, आग जलने के बाद उसका प्रकाश स्वयं उत्सर्जित करता है, वो किसी दूसरे का सहारा नहीं लेता है। और लास्ट ऑप्शन है यहाँ पर सभी। लास्ट ऑप्शन क्या है? सभी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सभी, क्योंकि सूर्य भी स्वयं प्रकाश उत्सर्जित करते हैं, तारे भी स्वयं प्रकाश उत्सर्जित करते हैं, आग जो लग जाने के बाद यह स्वयं प्रकाश दिखाते रहते हैं, इसलिए सभी चले जाएंगे आपको। वे वस्तुएं जो स्वयं प्रकाश उत्सर्जित नहीं करती है, वे वस्तुएं जो स्वयं प्रकाश उत्सर्जित नहीं करती है उन्हें क्या कहते हैं? दीप्त वस्तुएं, प्रदीप्त वस्तुएं, अदीप्त वस्तुएं या कोई नहीं। ठीक है, तो देखिए दीप्त वस्तुएं तो स्वयं प्रकाश उत्सर्जित करती है, इसको किसी की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पर है कि नहीं उत्सर्जित करती है तो वो वस्तु आती है देखिए अदीप्त। दीप्त क्या करता है? स्वयं, तो अदीप्त जो होता है स्वयं प्रकाश उत्सर्जित नहीं करता है, इसका नाम है अदीप्त वस्तुएं। अगला प्रश्न, इसमें कौन अप्रदीप्त या अदीप्त वस्तुएं हैं? इसमें कौन अप्रदीप्त या कहिए कि अदीप्त वस्तुएं हैं? चंद्रमा, ग्रह, लकड़ी या सभी। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर चंद्रमा, <clears throat> इनमें कौन अप्रदीप्त वस्तुएं हैं? ग्रह का अपना प्रकाश नहीं होता, लकड़ी का अपना प्रकाश नहीं होता है, चंद्रमा का भी यहाँ पर अपना प्रकाश नहीं होता है। तो देखिए इसमें जो है ये सभी चला जाएगा। ठीक है, क्या चला जाएगा? सभी। अगला है, जब किसी वस्तु सतह से टकराकर प्रकाश की किरण उसी माध्यम में वापस लौट आती है तो इस घटना को क्या कहते हैं? प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का अपवर्तन, प्रकाश का चुंबकीय प्रभाव या कोई नहीं। ठीक है, देखिए हम यहाँ पर लेते हैं एक माध्यम लेते हैं। ठीक है, ये ऊपर जो है मान लीजिए वायु का माध्यम है और नीचे जो है आपका जल का माध्यम है। ठीक है, जब प्रकाश की किरण जिस माध्यम से आती है तो मान लीजिए प्रकाश की किरण वायु के माध्यम से आती है और उसी माध्यम में, इसी माध्यम में देखिए वापस लौट जाती है। क्या कहा है? उसी माध्यम में वापस लौट जाती है। तो इस घटना को क्या कहते हैं? देखिए जब प्रकाश की किरण जिस माध्यम में आई और उसी माध्यम में वापस लौट गए तो उस घटना को देखिए हम लोग कहते हैं प्रकाश का परावर्तन। क्या कहते हैं उसको? प्रकाश का परावर्तन। लेकिन होता क्या है कि जिस माध्यम से आती है और उस माध्यम में न लौट करके वो दूसरे माध्यम में परावर्तित हो जाती है। अब तो उस घटना को देखिए ये जो भाग रहेगा इस तरह का भाग, इसको हम लोग कहते हैं अपवर्तन। इसको क्या कहते हैं? अपवर्तन। तो अगर उसी माध्यम में लौट जा रहा है तो परावर्तन, और उस माध्यम से होते हुए दूसरे माध्यम में आ जा रहा है तो अपवर्तन। क्लियर हो गया होगा। तो चलिए ये परावर्तन होगा। अब परावर्तन किसमें है? तो परावर्तन इसका राइट आंसर जो है आपका ए में है। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा, परावर्तन के नियमानुसार क्या होता है। चलिए परावर्तन का नियम आपको हम दिखा देते हैं। यहाँ पर देखिए परावर्तन रिफ्लेक्टर जो होता है उसमें क्या होता है, इस तरह से यह माध्यम है, प्रकाश की किरण जिस माध्यम से आई उसी माध्यम में लौट गई और ये बीच में यहाँ पर अभिलंब होता है। ठीक है, तो आप ये जो शुरू बार किरण पड़ती है उसको हम लोग कहते हैं आपतित किरण, और जो परावर्तित रिफ्लेक्ट होकर बाहर निकलती है उसको हम लोग कहते हैं परावर्तित किरण। ठीक है, तो आपतित किरण को आई से सूचित करते हैं और परावर्तित किरण को आर से सूचित करते हैं ना।
तो अब देखिए ये नियम क्या कहता है कि आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब, ये तीनों देखिए एक ही बिंदु पर होते हैं। पहला नियम कहता है कि एक ही बिंदु पर होता है, ठीक है। दूसरा नियम क्या कहता है कि कोण आई, जो कोण आई है वो किसके बराबर है, कोण आर के बराबर होता है, यानी कोण आई जो आप परावर्तन आपतन कोण जो है वो परावर्तन कोण के बराबर होता है। यही दो नियम इसका है, ठीक है। तो परावर्तन के नियमानुसार क्या होता है, यहाँ पर लिखा हुआ आपतन कोण बराबर परावर्तन कोण, आपतित किरण बराबर आपतन कोण, कोण आई बराबर कोण आई, कोई नहीं। तो पहला ही सही हो गया, आपतन कोण बराबर परावर्तन कोण दोनों बराबर होता है। अभी हमने आपको यहाँ पर फिगर भी बना करके दिखाया है, ठीक है। परावर्तन का नियम है, बहुत बार आया हुआ है आपका, ठीक है। परावर्तन का नियम है आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब तीनों एक ही समतल पर होते हैं। अभी हमने बताया था, ये बिल्कुल सही है। और आपतन कोण बराबर परावर्तन कोण, ये भी सही होता है। हिंदी में कहेंगे आपतन कोण और ये परावर्तन कोण बराबर होता है। और सी है कोण आई इक्वल टू कोण आर, ये भी बराबर है, ठीक है। यानी तीनों ही बिल्कुल सही लिखा हुआ है, तो इसका राइट आंसर इसमें सभी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? राइट आंसर सभी हो जाएगा। अगला है, जब दो समतल दर्पण के बीच कोण जीरो डिग्री हो तो उनके द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब की संख्या क्या होगी। देखिए जब दो समतल दर्पण होते हैं ना, समतल दर्पण, तो उनके बीच का कोण अगर आपका मान लीजिए कि जीरो डिग्री पर ये दोनों रखे हैं या पंद्रह डिग्री पर रखे हुए, तो इसका कोण का मान निकालने के लिए बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है। तो इस कोण का मान निकालने के लिए हम आपको अभी आप वीडियो के अंत तक जुड़े हुए रहेगा, इसके पीछे हम आपको नोट्स बनाए हैं जो एक पेज के बाद मिलेगा, वहां पर नोट्स हम आपको दिखाएंगे। अभी हम फिलहाल इसका आंसर टिकिंग कर रहे हैं और फिर अगर आपको बनाने के लिए समझना होगा तो हमारे साथ एक मिनट के बाद वाले वीडियो में इसी में आप देखिएगा, ठीक है। तो जीरो डिग्री हो तो उनके द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब की संख्या क्या हो जाएगी, देखिए अनंत होगी। और क्यों होगी उसको हम तुरंत पीछे बताने वाले हैं, ठीक है। अगला, जब दो समतल दर्पण के बीच का कोण क्रमशः 45 डिग्री हो तो उनके बनने वाले प्रतिबिंब की संख्या कितनी होगी, अनंत होगी, सेवन होगी, फाइव होगी, टू होगा। क्या होगा? तो आंसर सेवन होगा। क्यों होगा इसको जानने के लिए अभी आप जुड़े रहिएगा, बने रहिएगा। बस इसका स्पेशल क्वेश्चन और ट्रिक हम लेकर के आपके लिए आ रहे हैं, ठीक है। चलिए, जब दो समतल दर्पण उनके बीच का कोण साठ डिग्री हो तो प्रतिबिंब की संख्या कितनी होगी, कितनी होगी, पाँच सात दो तीन। तो आंसर है पाँच। क्यों पाँच होगा इसको जानने के लिए आप बस दो मिनट रुकेंगे, आपको तुरंत यहाँ पर पता चल जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, श्वेत प्रकाश कितने रंगों का मिश्रण है, तीन पाँच सात नौ। तो श्वेत प्रकाश सात रंगों का मिश्रण है। सूर्य के प्रकाश को सात रंगों में विभक्त हो जाने की घटना को क्या कहते हैं, सूर्य का प्रकाश जो है सात रंगों में विभक्त हो जाता है उस घटना को क्या कहते हैं, वर्ण विक्षेपण, परावर्तन, अपवर्तन या कोई नहीं। तो उस घटना को हम लोग कहते हैं वर्ण विक्षेपण।
अगला, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? आपको बताना है कि इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं, छः, सात, आठ या नौ। तो इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? अ, सात रंग होते हैं। कितने रंग होते हैं? सात रंग होते हैं। मानव नेत्र में कौन सा लेंस होता है? आपको बताना है जो हम लोग का नाक होता है उसमें कौन सा लेंस होता है? उत्तल लेंस, अवतल लेंस, समतल लेंस या कोई नहीं। मानव नेत्र में उत्तल लेंस होता है। एक हज़ार एक बार ये सब प्रश्न पूछा गया। सब एम वी वी आई क्वेश्चन ही आपकी किताब में है और वही खाली टेक्स्ट बुक का ही हम आपको दे रहे हैं। जो भी इसकी टेक्स्ट बुक का नोट्स पढ़ लिए उनका एक सौ एक प्रतिशत रिजल्ट हो रहा है, इसमें कोई शक नहीं है। तो आप सभी जैसे ही मिलता है वीडियो देखने के बाद जरूर जुड़ जाइएगा और यहाँ से सारे नोट्स परचेज करके पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला है सामान्य नेत्र द्वारा, सामान्य नेत्र द्वारा पढ़ने के लिए आवश्यक न्यूनतम दूरी कितनी होती है, ठीक है। तो निकट बिंदु और दूर बिंदु, यानी निकट देखना है तो वो कितना सेंटीमीटर तक यदि देखते हैं तो मेरा निकट बिंदु ठीक है, और कितना सेंटीमीटर तक नहीं देखते हैं तो मेरा निकट बिंदु खराब है, ठीक है। तो पढ़ने के लिए जो न्यूनतम दूरी होता है वो कितना होता है? तो इसका राइट आंसर है देखिए पच्चीस सेंटीमीटर। कितना होता है? पच्चीस सेंटीमीटर। चाक्षुष दिव्यांग व्यक्ति को पढ़ने के लिए सर्वाधिक लोकप्रिय साधन है। चाक्षुष जो दिव्यांग व्यक्ति होते हैं आँख से, उनको पढ़ने के लिए सर्वाधिक लोकप्रिय साधन क्या होता है? ब्रेल, क्रेन, ट्रेन, फ्रेन। क्या होता है? तो इसका राइट आंसर ब्रेल है। ब्रेल लिपि से वे लोग पढ़ते हैं। ब्रेल लिपि का आविष्कार किसने किया था? ब्रेल लिपि का आविष्कार किसने किया था? लुइस ब्रेल ने, लुइस ब्रेल ने, दीर्घ ब्रेल ने या कोई नहीं, ठीक है। तो ब्रेल लिपि का आविष्कार देखिए जो किया गया था वो लुइस ब्रेल के द्वारा किया गया था, ठीक है। ब्रेल लिपि में कितने बिंदाकुत, कितने बिंदुकित पैटर्न होते हैं? ब्रेल लिपि में कितने बिंदुकित पैटर्न होते हैं? साठ, इकसठ, बासठ या तिरसठ, ठीक है। तो ब्रेल लिपि में जो है वो तिरसठ बिंदुकित पैटर्न होते हैं। अगला है नेत्रदान मृत्यु के बाद कितने घंटों तक किया जा सकता है? नेत्रदान जो है मृत्यु के बाद कितने घंटों तक किया जा सकता है आपको बताना है। तो 10 से 12 घंटा, 8 से 10 घंटा के अंदर, 15 से 20 घंटा के अंदर या 4 से 6 घंटा के अंदर। तो देखिए सबसे अच्छा जो होता है नेत्रदान और मृत्यु के बाद जो है वो यदि आप 4 से 6 घंटा के अंदर करते हैं तो वो सबसे बेस्ट होता है। लेकिन यहाँ पर बेस्ट का मतलब नहीं है, ये करना ही चाहिए आपको, ठीक है। यानी 4 से 6 घंटे के अंदर आपको नेत्र का दान कर देना है, तभी वह नेत्र सही रह पाता है। कौन व्यक्ति नेत्रदान नहीं कर सकता? आपको बताना है कि इसमें कौन सा व्यक्ति नेत्रदान नहीं कर सकता है। एड्स, एड्स ग्रसित व्यक्ति, हेपाटाइटिस या हैजा वाला व्यक्ति, रेबीज या टेटनस वाला व्यक्ति या सभी। तो देखिए यदि आप एड्स से ग्रसित हैं तो आप नेत्रदान नहीं कर सकते हैं, हेपाटाइटिस या हैजा हुआ है तो भी नहीं कर सकते हैं, रेबीज या टेटनस के शिकार है तो भी नहीं कर सकते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा सभी। ये सभी व्यक्ति जो है अपना नेत्रदान चाह करके भी नहीं कर सकते। चलिए अभी हम आपको बोले थे कि आपको यदि जानना होगा प्रतिबिंब की संख्या समतल दर्पण के बीच, तो उसका ट्रिक हम लेकर के देखिए आपके बीच उपस्थित हो चुके हैं। अब यहाँ पर आपको हम बताते हैं डीपली, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ दो समतल दर्पण के बीच का कोण थीटा हो और पत, थीटा पता हो, ठीक है, थीटा पता रहने पर प्रतिबिंब की संख्या, यानी हमको दो समतल दर्पण के बीच कोण कितना बन रहा है वो हमें पता रहेगा, तो प्रतिबिंब की संख्या हम लोग आराम से निकाल लेते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं, आ, अब इसको आप देख लीजिए क्योंकि यहाँ से एक प्रश्न आता ही आता है। तो देखिए प्रतिबिंब की संख्या कभी भी निकालना हो तो ये प्रतिबिंब की संख्या किसके बीच, समतल दर्पण के बीच, क्या गो समतल दर्पण, दो गो समतल दर्पण के बीच, ठीक है, हमेशा याद रखिएगा। तो 360 डिग्री बाई थीटा होता है। प्रतिबिंब की संख्या जब भी निकालना हो तो 360 डिग्री ऊपर कर दीजिए, और थीटा का मतलब कि जो कोण आपको दिया गया है, जैसे 120 दिया गया है तो 120 नीचे रखेंगे, ठीक है, और 120 दिया 360, ठीक है ना। तो ये करना है आपको। प्रतिबिंब की संख्या बराबर क्या होगा, 360 डिग्री बाई थीटा होगा, ठीक है। अब एक इस पर शर्त है, शर्त को भी ध्यान रखिएगा, सिर्फ यही 360 बाई थीटा से नहीं हो जाएगा, ठीक है। तो शर्त क्या है, देखिए शर्त है यहाँ पे कि 360 डिग्री बाई थीटा का हल सम संख्या हो तो मान में से एक घटा दीजिएगा। जैसे आपको यहाँ पर हम दिया कि दो समतल दर्पण के बीच जो है 120 डिग्री का कोण बन रहा है, तो इसमें प्रतिबिंब की संख्या कितनी होगी, ठीक है। तो प्रतिबिंब की संख्या के लिए आपको क्या करना है, तो अभी हमने बताया 360 डिग्री बाई थीटा करना है। थीटा की जगह पर यही कोण दिया हुआ है 120 करना है, तो 120 दिया कितना हो गया, 360 हो गया, हो गया ना। तो देखिए यहाँ पर जो हमने हल किया उसका मान ये तीन आया। तीन क्या चीज़ है बताइए, तीन सम है या विषम है? तो तीन जो है यहाँ पर विषम है, तो विषम है तो इसको कुछ नहीं करना है, जो आया वही आंसर हो गया। लेकिन यदि सम आता, ठीक है, जैसे सम में हम यहाँ पर बात कर लें, यदि दो समतल दर्पण के बीच 60 डिग्री का कोण बन रहा है तो उसमें प्रतिबिंब की संख्या क्या होगी? तो प्रतिबिंब की संख्या निकालने के लिए आपको हमेशा क्या करना है, 360 बाई थीटा, थीटा कितना हम दे रहे हैं, कोण कितना बन रहा है 60 डिग्री, तो 60, साठ छह कितना हो गया 360। तो इसका रिजल्ट जो आया वो कितना आया आपका 6 आया। तो देखिए ये 6 क्या चीज़ है, ध्यान देना है, सम है कि विषम है, तो सम है। तो यदि रिजल्ट सम आता है तो उसमें से एक आपको घटा लेना है, ठीक है। तो छः माइनस एक यानी इसका रिजल्ट पाँच होगा, अगर आंसर दीजिएगा तो पाँच होगा ना। तो यदि वैसी चीज़ को हमने यहाँ पे लिखा है, देखिए कि यदि 360 बाई थीटा का मान हल सम संख्या हो तो मान में से घटाइएगा, यानी आप 360 डिग्री बाई थीटा किए तो यदि सम संख्या आ गया तो उसको एक घटा करके आंसर दीजिएगा, और यदि विषम संख्या आ गया तो जो रहेगा वही आंसर दे दीजिएगा। देखिए अगर यहाँ लिखा हुआ है यदि दो समतल दर्पण के बीच प्रतिबिंब की संख्या हमेशा विषम होता है तो उसमें वही रह जाएगा। कल पर हो गया। यदि दो समतल दर्पण के बीच 30 डिग्री का कोण बनता है तो प्रतिबिंब की संख्या कितनी होगी, निकालिए ना। प्रतिबिंब की संख्या के लिए क्या हमने आपको बोला था 360 और ये तीस जो है, जो डिग्री दिया हुआ रहेगा उसको नीचे ले जाएगा तीस, एक जीरो से एक जीरो और तीन से बारह। देखिए हल करने पर क्या आ रहा है, ध्यान यही देना है आपको, हल करने पर बारह आ रहा है, बारह एक सम संख्या है, तो इसका आंसर क्या होगा, एक घटा करके देंगे, तो बारह में से एक घटाएंगे तो बचेगा ग्यारह, यही मेरा हो जाएगा आंसर। तो जब हल करने पर यदि सम आए तो एक घटा करके उसका आंसर देते हैं, और जब यही विषम रहता तो इसमें कुछ भी नहीं करते हैं, वही छोड़ देते हैं। क्लियर हो गया होगा आप लोग को। चलिए एक दो और प्रश्न देखते हैं। यदि दो समतल दर्पण के बीच बना कोण 45 डिग्री हो तो कितने प्रतिबिंब बनेंगे। तो प्रतिबिंब की संख्या बराबर सबसे पहले 360 बाई थीटा, थीटा यहाँ दिया हुआ है 45 डिग्री, तो 45 डिग्री हो गया, 45 अट्ठे कितना होगा बताइए, 360 होगा ना। तो अब बताइए आया आंसर आपका कितना, आठ, आठ ये सम है कि विषम है बताइए, सम है कि विषम है, तो आठ जो है सम है, तो इसका रिजल्ट क्या करेंगे, तो जब सम होगा मेरा तो उसमें से एक घटा करके रिजल्ट देना है, तो आठ में से एक घटाइएगा तो सात, इसका आंसर सात होगा, ठीक है। तो सात यहाँ पर दिया हुआ है, देखिए किसमें दिया हुआ है, बी में दिया हुआ है, सात दिया हुआ है कि नहीं दिया हुआ है, तो ये बी इसका आंसर होगा। और नीचे देखिए बनाया हुआ भी आपका बनाया हुआ है ना।
समतल दर्पण के बीच बना कोण साठ डिग्री हो तो प्रतिबिंब की संख्या ज्ञात करें, ठीक है। तो अभी इसके पहले आपको हमने यहाँ पर फार्मूला आपको बता दिया है। फार्मूला में क्या था आपका, यही था कि प्रतिबिंब की संख्या बराबर 360 बाई थीटा, ठीक है, 360 बाई थीटा निकाल लीजिए, 360 बट्टा थीटा, थीटा मतलब जो कोण आपको प्रश्न में दिया गया है, कितना डिग्री का कोण दिया गया है, 60 डिग्री, तो ये 60 कर दिए। अब कितना हो जाएगा, तो साठ छक तीन सौ साठ, छः आया ना। तो अब ध्यान देना है कि जो मेरा कोण बना उसका संख्या सम है कि विषम है, तो छः सम है, तो सम है तो उसमें से एक घटाएंगे तब मेरा प्रतिबिंब का संख्या निकलेगा। तो प्रतिबिंब की संख्या बराबर अब क्या हो जाएगा, तो छः माइनस एक बराबर पाँच, तो इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, ठीक है। तो प्रतिबिंब की संख्या बराबर कितना हो जाएगा, पाँच। देखिए नीचे यहाँ बनाया भी हुआ है, प्रतिबिंब की संख्या बराबर 360 डिग्री बाई थीटा, और 360 डिग्री बाई थीटा मतलब जो प्रश्न में कोण दिया हुआ है 60 डिग्री, अब उसको घटाया तो यहाँ पर देखिए प्रतिबिंब की संख्या बराबर हो जाएगा, ये छः आया तो छः क्या हो गया, ये सम संख्या है, सम संख्या है तो एक घटाएंगे तब प्रतिबिंब निकलेगा, तो सम संख्या है इसलिए प्रतिबिंब की संख्या बराबर छः माइनस एक तो पाँच हो गया। क्लियर हो गए होंगे आप लोग कि यदि सम संख्या है तो एक घटाना है और विषम संख्या है तो जो आया वही आंसर हो जाएगा। लास्ट प्रश्न है, यदि दो समतल दर्पण के बीच बना कोण सत्तर डिग्री हो तो प्रतिबिंब की संख्या ज्ञात करें। पाँच छः सात आठ क्या होगा, प्रतिबिंब की संख्या बराबर क्या होता है, 360 डिग्री बाई थीटा, तो 360 डिग्री बाई थीटा बहत्तर हो गया, तो बहत्तर पचे कितना हो गया, 360। विषम संख्या है इसलिए प्रतिबिंब की संख्या वही रह जाएगी, ठीक है। तो देखिए नोट्स आपको लिखा हुआ है कि सम रहने पर एक घटाना है और विषम रहने पर घटाना नहीं है, जो है वही रहेगा। तो इस तरह से अब आप समझ गए होंगे। आपको हम एक बार बता दें, आप सारे एनसीईआरटी का नोट्स, टेक्स्ट बुक, पीडीएफ पढ़ने के लिए आप हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ यहाँ पर सारे नोट्स लेकर के क्रैश कोर्स क्लासेज जो भी चल रही रिवीजन क्लासेज, उस क्लासेज को भी आप अटेंड कर लें। अभी भी बहुत समय है आपके पास, यहाँ पर सारी तैयारी आपकी हो जाएगी और सारे नोट्स और पीडीएफ जरूर खरीद लीजिएगा। वीडियो के अंत तक जुड़े रहें, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।